Alright ladies and gentlemen, मेरा नाम है अर्पित पाठक, आप हैं outside Dalal Street और हम लोग बात करेंगे निफ्टी और बैंकनिफ्टी के एनालिसिस की। कल वैसे तो फिन निफ्टी की एक्सपायरी भी है, तो आइए एनालिसिस की स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कुछ बड़ी खबरें, वैसे ज़्यादा कोई बड़ी खबर नहीं है। सबसे पहले आपको ध्यान होना चाहिए आज रात यूएस का मार्केट बंद है, तो वहाँ से कोई भी संकेत नहीं आने वाले हैं और इसीलिए शायद आज हम लोग बिल्कुल फ्री होकर ट्रेड कर रहे थे निफ्टी और बैंकनिफ्टी दोनों ही, specially Nifty new all time high बना के हल्का सा ऊपर से करेक्शन आया। अगर आप यहां से कैंडल पे नजर डालोगे तो एक डोजी का फॉर्मेशन हुआ है और अगेन लाइफ टाइम हाई के पास बनती हुई डोजी थोड़ा सा मतलब इतनी स्ट्रॉन्ग कैंडल नहीं है। उसके बाद अगर हम लोग वॉल्यूम देखते हैं इस कैंडल की तो बहुत ही लो वॉल्यूम पे हुई है। अगर आज ओवरऑल आज का एक्शन देखोगे ना तो बेहद ही लो वॉल्यूम पे आज का ट्रेडिंग एक्शन आपको देखने को मिला है। हो सकता है आज डेफिनेटली जो भी ट्रेडिंग एक्शन था स्पेशली एफआईआई का थोड़ा सा कम था क्योंकि वहाँ पे हॉलीडे थी। वैसे एफआईआई का डेटा आप लोग अभी देखने वाले हैं। तो ओवरऑल लाइफ टाइम हाई के आसपास एक इनडिसीजन कैंडल बनाना और ऊपर से रिजेक्शन देना इतना स्ट्रॉन्ग संकेत नहीं है। अगर हम शॉर्टर टाइम फ्रेम पे जाएंगे, फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम पे, तो आप देख सकते हो डेफिनेटली अच्छा लाइफ टाइम हाई बनाया। आप एक बार ट्वेंटी टू वन हंड्रेड एंड एटी के ऊपर भी गए, लेकिन वहां से करेक्शन दी और at the end of the day आप प्रीवियस लाइफ टाइम हाई के हल्का सा नीचे क्लोजिंग दे रहे हो। तो डेफिनेटली अगर आप ट्रेडर हैं, ब्रेकआउट के लिए ट्रेड करते हैं, तो जैसा हम लोग ने कहा था एटलीस्ट क्लोजिंग बाईस हजार एक सौ पचास के ऊपर की चाहिए थी ताकि आपको कंफर्मेशन हो जाए कि निफ्टी ऑल टाइम हाई को ब्रेक करने के बाद अब यहां से नई तेजी की कोशिश कर रहा है। बट डेफिनेटली वो कंफर्मेशन अभी नहीं मिला है, हमें डेफिनेटली कंफर्मेशन का वेट करना चाहिए। तो ऊपर का रेजिस्टेंस आप जानते हो, रेजिस्टेंस तो कुछ नहीं, ऑल टाइम हाई के लेवल के आसपास है। बाईस हजार एक सौ पचास के ऊपर की क्लोजिंग चाहिए थी। अगर आप इंट्राडे में बात कर रहे हो तो हमें बाईस हजार दो सौ के ऊपर निकलना पड़ेगा ताकि हम नई तेजी की स्टार्ट कर सकें निफ्टी में। वरना अगर ये नीचे के साइड आता है तो नीचे सपोर्ट काफी ज्यादा है। अगर आप बात करोगे सबसे पहला सपोर्ट निफ्टी में बाईस हजार एक सौ के आसपास का है, बट ये इतना मजबूत सपोर्ट नहीं है। अगर आप सबसे मजबूत सपोर्ट पूछ रहे हो तो वो बाईस हजार पच्चीस से लेकर इक्कीस हजार नौ सौ पचास है। ये रेंज सबसे मजबूत सपोर्ट है और शायद ये रेंज है जहां पे एंट्री बनती है इस न्यू तेजी में जो निफ्टी यहां से स्टार्ट करने की कोशिश कर सकता है। अगेन मैं लेवल रिपीट कर दूं, बाईस हजार से इक्कीस नौ सौ पचास, बाईस हजार पच्चीस से इक्कीस नौ सौ पचास का वो लेवल है। आइए यहां से मूव ऑन करते हैं हम लोग ऑप्शन चेन की तरफ। अगर आप निफ्टी की ऑप्शन चेन में जाओगे ना तो डेफिनेटली आज बुल्स काफी ज्यादा हैवी हुए हैं। सबसे पहले अगर आप बाईस हजार पे देखोगे तो हाईएस्ट कॉन्ट्रैक्ट के आसपास है, जहां पर ऑलमोस्ट सेवेंटी एट लाख कॉन्ट्रैक्ट है और एक दिन में लगभग 26 लाख कॉन्ट्रैक्ट एडेड हुए, हाईएस्ट कॉन्ट्रैक्ट 22,100 पे ऐड हुआ है, इसीलिए 100 हल्की फुल्की सपोर्ट है। अगर 100 के ऊपर आप बने रहते हो कल के सत्र में भी तो फिर आप कोशिश करोगे कि न्यू हाई बनाने का 22,200 के ऊपर निकलने का, वरना आप कहीं ना कहीं 22,025 से 21,950 के रेंज पे एक बार आके वहां पे टेस्ट करोगे और फिर वहां से तेजी करने का प्रयास करोगे। ओवरऑल स्ट्रक्चर निफ्टी का कोई भी चिंताजनक नहीं है। अगर आप यहाँ पे देखोगे बाईस हज़ार एक सौ पे हाईएस्ट कॉन्ट्रैक्ट ऐड हुए हैं जो कि बुल्स के कॉन्फिडेंस को बता रहे हैं। अगर आप नीचे के साइड रेजिस्टेंस की बात करोगे तो रेजिस्टेंस निफ्टी के केस में उतना ज़्यादा नहीं है। सबसे पहले 22,200 पे अगर आप देखोगे पहला रेजिस्टेंस स्टार्ट होता है जहां पे आज के दिन हाईएस्ट कॉन्ट्रैक्ट ऐड हुए हैं और वो भी सिर्फ 13 लाख, तो काफी कम है, कहीं ना कहीं बेयर्स में कॉन्फिडेंस थोड़ा सा मिसिंग है। 22,600 की तरफ हाईएस्ट कॉन्ट्रैक्ट ऐड हुआ है 55 लाख। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो बेयर्स की पोजीशन इतनी ज्यादा ऐड नहीं हुई है, कहीं ना कहीं बेयर्स के साइड से हल्के बाजार है। मतलब मेरा मानना है कि यार एक बार निफ्टी की डिप आनी चाहिए, मतलब इस टाइप का डेटा जब पूरी तरह से एक साइड पे टिल्टेड होता है ना, बाजार जाता तो ऊपर है लेकिन एक हल्की फुल्की डिप देके जाता है जो कि आपका एंट्री के लेवल्स होते हैं। तो अगर आपको वो डिप मिल जाती है कहीं ना कहीं इक्कीस नौ सौ पचास बाईस हज़ार पच्चीस की तरफ आता है तो वो बेटर लेवल है तेजी करने के लिए, क्योंकि डेफिनेटली यहाँ से ब्रेकआउट की कंफर्मेशन नहीं है। अगर आप पुट कॉल रेशियो की बात कर रहे हो तो निफ्टी का 1.2 के आसपास है, तो हल्का सा हैवियर साइड पे, पर इतना भी नहीं कि आपका ओवर सोल्ड ओवर बॉट हो गया, तो वो चिंता नहीं है। एडवांस डिक्लाइन देखोगे तो इतने ज्यादा इंप्रेसिव नहीं है लाइफ टाइम हाई पे। आज निफ्टी 500 जिसमें 500 कंपनी है वहां पे देखोगे ना तो 5 शेयर गिर रहे थे, उसके सामने 7 शेयर बढ़ रहे थे, तो ओवरऑल एवरेज है। निफ्टी 50 में देखोगे तो ऐसा कोई स्ट्रॉन्ग ब्रॉडर मार्केट नहीं था, 27 शेयर बढ़ रहे थे और 23 शेयर गिर रहे थे। हाँ, एक इंडेक्स की बात करोगे वो है वॉलिटिलिटी इंडेक्स, और बॉस वॉलिटिलिटी इंडेक्स 5% से अधिक बढ़ के आया है। ये चीज बताती है कि बॉस यहाँ पे कूद कूद के ना एकदम मतलब ऑल टाइम हाई पे कूद के खरीदना इतना बेटर नहीं है। मैं बिल्कुल क्लियर बोल रहा हूँ, इतना बेटर नहीं है, क्योंकि गलत होने पर जो कीमत चुकानी पड़ेगी ना बहुत ज्यादा चुकानी पड़ेगी। आप सबको लग रहा होगा, आज भी लग रहा होगा नया लाइफ टाइम हाई है, अब तो बहुत बड़ा आएगा, लेकिन वहां से एक रिजेक्शन तो दिया है, डोजी बनाई है at the end of the day, और इतने हाई विक्स पे बनाई है, जिसका मतलब है जो प्रीमियम है ना वो काफी ज्यादा एक्सपेंसिव है। और जब भी विक्स बढ़ती है आप जानते हो ये एक फियर इंडेक्स होता है, कहीं ना कहीं ये ऑप्शन सेलर्स का मार्केट है और ऑप्शन सेलर कोशिश करेगा कि यार यहाँ पे बाजार दोनों रेंज पे प्ले करे ताकि आप ब्रेकआउट की ट्रेड करो और ट्रैप हो जाओ, ऑप्शन की जो प्रीमियम है वो डीके हो जाए। तो बॉस अगर आप एंटर करना चाहते हो मेरे हिसाब से बहुत अच्छा होगा कि आप डिप का वेट करें रेदर देन एक तरफा ब्रेकआउट का, क्योंकि ब्रेकआउट की कंफर्मेशन अभी नहीं आई है आज के सत्र में भी निफ्टी में।
ठीक है, और हाई विक्स याद रखना। आइए बैंक निफ्टी की तरफ आते हैं। बैंक निफ्टी में अगेन आप देखोगे एक डोजी का फॉर्मेशन हुआ है और बैंक निफ्टी अपने दो रेजिस्टेंस के बीच में फंसा हुआ है, जिसकी चर्चा हम लोग पहले कर चुके हैं। ये रेजिस्टेंस ऊपर के साइड 46,750 से लेकर 46,950 का है, जहां पे आप ये ग्रीन लाइन की रेजिस्टेंस देख सकते हो। ये बेसिकली कुछ नहीं है, मैंने दो बॉटम्स को कनेक्ट करके एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ की है और उसी ट्रेंड लाइन के बीच में बैंक निफ्टी फंसा हुआ है। आज यहाँ पे भी डोजी और वॉल्यूम देखोगे तो बेहद ही लो वॉल्यूम पे बैंक निफ्टी में ये डोजी की फॉर्मेशन हो रही है। हाँ, अगर आप नीचे के साइड बोलोगे तो बैंक निफ्टी में 46,100 से लेके 46,000 के आसपास का 46,100 से सपोर्ट शुरू होता है। ये एक अच्छी सपोर्ट है, यहाँ पे आता है तो बैंक निफ्टी डेफिनेटली एक सपोर्ट लेने की कोशिश करेगा, बट कहीं ना कहीं निफ्टी थोड़ा ज्यादा स्ट्रॉन्गर लग रहा है बैंक निफ्टी से। अच्छा, बैंक निफ्टी के बारे में एक और चीज कह दूं कि आज के सत्र में I think HDFC bank का जो कॉन कॉल होने वाली थी एनालिस्ट के साथ वो होनी थी, और उसके पहले एचडीएफसी बैंक बिल्कुल ही न्यूट्रल था। जिस टाइप की बातें होंगी उसी हिसाब से आपका बैंक निफ्टी आगे जाके प्रोसीड करेगा। तो प्लीज जरूर देखें कि किस तरह से एचडीएफसी बैंक का मैनेजमेंट ने क्या कहा है अपने investor slash analyst con call में, वो ही दिशा तय करेगा बैंक निफ्टी की। और बैंक निफ्टी कल के सत्र में बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। मेरा सिंपल पॉइंट है, अगर कल बैंक निफ्टी मजबूत होता है ना तो शायद निफ्टी फिर लाइफ टाइम हाई की तरफ पहले कोशिश करे। तो बैंक निफ्टी को कल देखना बहुत ज्यादा जरूरी है, प्लीज बैंक निफ्टी की तरफ फोकस बनाए रखिएगा। ओवरऑल बैंक निफ्टी के ऑप्शन चेन में आते हैं। बैंक निफ्टी के ऑप्शन चेन में आओगे तो डेटा बिल्कुल आई मीन डिवाइडेड है। अगर आप सबसे इंपॉर्टेंट सपोर्ट की बात करोगे ऑप्शन चेन के हिसाब से तो वो 46,000 पे है, जहाँ पे हाईएस्ट आपके कॉन्ट्रैक्ट है। बट आप देखोगे बुल्स का कॉन्फिडेंस आज की तेजी से काफी बढ़ चुका है, तभी आप देखोगे 46,500 पे हाईएस्ट कॉन्ट्रैक्ट ऐड हुए हैं। तो बेसिकली बुल्स कोशिश कर रहे हैं कि एटलीस्ट आप 46,000 के ऊपर रहो और 46,500 के ऊपर निकलने की कोशिश करें। असफल है क्योंकि यहाँ पे डेफिनेटली आपके रेजिस्टेंस भी एग्जिस्ट करती है। सबसे बड़ी रेजिस्टेंस देखोगे तो आपकी 47,000 पे निकल के आती है, पर यहाँ से भी कॉन्ट्रैक्ट थोड़े से कम होके आ रहे हैं। हाईएस्ट कॉन्ट्रैक्ट आप देखोगे 46,800 पे निकल के आ रहा है। तो डेफिनेटली जब तक आप बैंक निफ्टी में 46,750 से लेकर 46,950 की जो रेंज निकल के आ रही है, ये एक बड़ा रेजिस्टेंस है। यहाँ पे अगेन किसी भी साइड आप ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन का ट्रेड करोगे ना तो ट्रैप होते हुए नजर आओगे, क्योंकि ऑप्शंस एक्सपेंसिव साइड पर है। पुट कॉल रेशियो इसका भी 1.2 है, कोई दिक्कत नहीं है। आज 12 में से 4 शेयर ऊपर थे और 8 शेयर नीचे थे, तो broader market specially in the case of bank Nifty इतना मजबूत नहीं था। सरकारी बैंक का इंडेक्स सरप्राइजिंगली आज थोड़ा सा कमजोर था, आधे परसेंट की गिरावट और मिड और स्मॉल कैप भी बहुत ही छोटा प्राइस एक्शन देखने को मिला है। आइए यहां से मूव करते हैं फंड के डेटा पे। फंड का डेटा देखोगे तो एफआईआई ने 750 करोड़ का कैश में बेचा है, डीआईआई ने लगभग 450 करोड़ खरीदा है, तो नेट नेट 300 करोड़ की बिकवाली है स्टॉक्स में। लेकिन इसी के साथ एफआईआई ने 2000 करोड़ से ज्यादा के स्टॉक फ्यूचर भी बेचे। तो नेट नेट स्टॉक्स में आप देखोगे तो लगभग 2500 करोड़ के बिकवाली, जो कि अच्छी खासी है। इसी के साथ इंडेक्स फ्यूचर में डेफिनेटली एफआईआई ने कुछ खरीदने का प्रयास किया है, लगभग 720 करोड़ की खरीदारी है और इनकी जो शॉर्ट पोजीशन थी लगातार कम होते हुए नजर आ रही है। ऑप्शंस का डेटा देखोगे तो अगेन ऑप्शंस का डेटा भी काफी ज्यादा बैलेंस है, कहीं ना कहीं बता रहा है बाय ऑन डिप्स टाइप का मार्केट कहने की कोशिश कर रहा है। कहीं से भी डेटा ये नहीं कह रहा कोई बड़ा ब्रेकआउट आएगा या तुरंत आ जाएगा, मुझे लगता है कहीं ना कहीं बाजार आपका पेशेंस टेस्ट करेगा और जो इंपेशेंट ट्रेडर होंगे बिल्कुल ब्रेकआउट के लिए ट्रेड करेंगे, उनकी प्रीमियम खाने का पूरा प्रयास करेगा ये बाजार। तो थोड़ा सा ऑप्शन सेलर्स का ट्रैप रहेगा, तो बिल्कुल कोशिश करिएगा अगर आप ऑप्शन बायर हो, ऑप्शन थोड़े एक्सपेंसिव है, डेफिनेटली कोई बुराई नहीं है बाजार में, स्पेशली बाय करने के साइड कोई भी दिक्कत नहीं है, बट अगर आपको करना है ना थोड़ा सा डिप्स की तरफ करना, आपको लेवल्स मैंने बता दिया अगेन इक्कीस नौ सौ पचास से बाईस हजार पच्चीस, ये अच्छे लेवल है जहां पे आप एक बार कोशिश कर सकते हो। कहीं ना कहीं ब्रेकआउट का नाम लेके बाजार आपको ट्रैप करेगा और महंगे प्रीमियम बेच के आपकी टाइम की वैल्यू कम करते हुए ऑप्शन सेलर्स के पॉकेट में पैसा निकालने की कोशिश कर सकता है इस टाइप का बाजार। उम्मीद करता हूं आपको एनालिसिस पसंद आया, अगर ऐसा है तो इसको लाइक करिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। I will see you again tomorrow, take care.